हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AKS education YouTube channel पे। तो आज के अपडेट में हम बात करेंगे MPPEB group 5 के यहाँ पे वैकेंसी निकल के आ रही है। मध्य प्रदेश प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के द्वारा जो वैकेंसी जारी किया गया है उसके बारे में पूरा डिटेल इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो लास्ट तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी को शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले आपको शॉर्ट में बता देता हूं कि इसका इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे दिया गया है कि स्टार्टिंग डेट आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन का 10 अक्टूबर 2020 से स्टार्ट है और 24 अक्टूबर 2020 तक इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। करेक्शन का लास्ट डेट यहाँ पे 29 अक्टूबर 2020 रखा गया है। एग्जामिनेशन डेट की बात करें तो 16 से 27 दिसंबर 2020 यहाँ पे डेट रखा गया है। एज लिमिट जो है आपका 1 जनवरी 2020 के अकॉर्डिंग काउंट किया जाएगा। मिनिमम आपका 18 साल होना चाहिए, मैक्सिमम 40 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आप किसी कैटेगरी से आते हैं, एस सी एस टी हैं, ओ बी सी हैं, तो आपको एज में रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल जाता है। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ी की बात करते हैं तो अनरिजर्व्ड है, जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आपको पाँच सौ साठ रुपये एप्लीकेशन फ़ी देने होंगे। S C S T O B C candidate को तीन सौ दस रुपये एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे देने होंगे। पेमेंट मोड आपका ऑनलाइन यहाँ पे रहने वाला है। अब बात करते हैं वैकेंसी डिटेल की, तो MPPEB group 5 की वैकेंसी डिटेल में हम देखते हैं तो 789 पोस्ट यहाँ पे अनरिजर्व के लिए है, 130 पोस्ट यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए, ओबीसी के लिए यहाँ पे चेक कर सकते हैं 515 पोस्ट है, 215 पोस्ट यहाँ पे एससी के लिए है, 501 पोस्ट यहाँ पे एसटी के लिए, टोटल 2150 पोस्ट यहाँ पे निकाले गए हैं। तो 2150 पदों पे यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई। तो इसके बारे में पूरा डिटेल आप इसका ऑफिशियल Notification से भी चेक कर सकते हैं, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आगे यहाँ पे देखते हैं कि कौन कौन से पोस्ट हैं, उसके लिए टोटल पोस्ट यहाँ पे कितने निकाले गए हैं। तो पोस्ट नेम यहाँ पे देखने को आपको मिल जाता है। 2150 पोस्ट जो भी है उसका डिस्ट्रीब्यूशन देख सकते हैं। स्टाफ नर्स में 525 पोस्ट है, स्टाफ नर्स मेल की बात करें तो 222 पोस्ट है, ईसीजी टेक्नीशियन की यहाँ पे 5 पोस्ट है, रेडियोग्राफी टेक्नीशियन की 233 पोस्ट है। तो इसी तरह से आप आगे देख सकते हैं लैब अटेंडेंट की पोस्ट है, रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन की पोस्ट यहाँ पे निकाली गई, lab technician की, ओटी टेक्नीशियन। तो इसी तरह से आप सारा पोस्ट यहाँ पे चेक कर सकते हैं। वीडियो को पॉज करके भी आप देख सकते हैं, सारा चीज़ यहाँ पे दिया गया है। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी कंडीशन की कि MPPEB group 5 में कौन कौन यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। तो सबसे पहली बात यहाँ पे मैं बता दूँ कि अदर स्टेट अप्लाई कर सकता है या नहीं। तो अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे ऐसा कहीं दिया नहीं गया है, अदर स्टेट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको ये मैंडेटरी किया गया है कि जो मध्य प्रदेश का जो आपका रोजगार ऑफिस होता है उसमें आपका रजिस्ट्रेशन अनिवार्य है। अगर आपका है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते हैं। तो स्टाफ नर्स की अगर हम बात करें तो स्टाफ नर्स में देख सकते हैं टेन प्लस टू यानी ट्वेल्व पास आपका होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी के साथ, साथ में बीएससी नर्सिंग आपने किया हुआ है या फिर जनरल नर्सिंग किया हुआ है तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और registered in MP nursing council में आपका रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। स्टाफ नर्स मेल की बात करें तो सेम टेन प्लस टू आपका पास होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से बीएससी नर्सिंग होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, और आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए एमपी नर्सिंग काउंसिल में। उसके बाद ईसीजी टेक्नीशियन की बात करते हैं तो टेन प्लस टू पास है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से, तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ईसीजी टेक्नीशियन में एक साल का सर्टिफिकेट होना चाहिए और रजिस्ट्रेशन होना चाहिए आपका एमपी एसोसिएट मेडिकल काउंसिल में। उसके बाद रेडियोग्राफी टेक्नीशियन की बात करें तो टेन प्लस टू आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से होना चाहिए, डिप्लोमा या डिग्री आपने किया हुआ होना चाहिए रेलिवेंट सब्जेक्ट में यानी रेडियोग्राफी में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन आपका एमपी एसोसिएट मेडिकल काउंसिल में होना अनिवार्य है। बात करते हैं एक्सरे टेक्नीशियन की, तो टेन प्लस टू आपका पास किया हुआ होना चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में, साथ में एक्सरे या फिर रेडियोग्राफर सर्टिफिकेट या फिर डिप्लोमा या नहीं तो डिग्री आपके यहाँ पे होना अनिवार्य है। रजिस्ट्रेशन आपका होना चाहिए एमपी एसोसिएट मेडिकल काउंसिल में। Lab attendant ten plus two pass होना चाहिए आपका फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी में। उसके बाद रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन की बात करते हैं तो टेन प्लस टू आपका पीसीबी में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे डिप्लोमा होना चाहिए रेडियोग्राफी में, रजिस्ट्रेशन होना चाहिए आपका एमपी एसोसिएट मेडिकल काउंसिल में। उसके बाद lab technician की बात करें तो यहाँ पे टेन प्लस टू पास पीसीबी में होना चाहिए। उसके बाद डीएमएलटी यानी तो माइक्रोबायोलॉजी या क्लिनिकल बायोकेमिस्ट्री डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए और रजिस्ट्रेशन होना चाहिए एमपी पैरामेडिकल काउंसिल में। ओटी टेक्नीशियन की बात करें तो यहाँ पे टेन प्लस टू पास होना चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी से, एक साल का सर्टिफिकेट होना चाहिए ऑपरेशन थिएटर में। उसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होना चाहिए एमपी एसोसिएट मेडिकल काउंसिल में। टेक्निकल असिस्टेंट की बात करते हैं तो टेन प्लस टू पास होना चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। टेक्नीशियन असिस्टेंट की बात करते हैं तो देख सकते हैं टेन प्लस टू पास होना चाहिए पीसीबी से और पाँच साल का एक्सपीरियंस आपका लैब अटेंडेंट में होना अनिवार्य है। ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट की बात करते हैं तो डिग्री या फिर डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होना चाहिए ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑर्थो टेक्नीशियन की बात करें तो आप देख सकते हैं टेन प्लस टू आपका पीसीबी होना चाहिए और orthopaedics technician one year certificate आपके पास होना चाहिए, रजिस्ट्रेशन होना चाहिए एमपी एसोसिएट मेडिकल काउंसिल में। ओटी असिस्टेंट की बात करें तो टेन प्लस टू आपका पास होना चाहिए पीसीबी से, एक साल का सर्टिफिकेट होना चाहिए ऑपरेशन थिएटर में और रजिस्ट्रेशन आपका होना चाहिए एमपी एसोसिएट मेडिकल काउंसिल में। ओटी अटेंडेंट की बात करें तो टेन प्लस टू पास है पीसीबी से, तो अप्लाई कर सकते हैं। अगला वैकेंसी यहाँ पे है रिसेप्शनिस्ट की, जिसमें कि टेन प्लस टू आपका पास होना चाहिए, साथ में एक साल का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए ऑप्टोमेट्रिस्ट में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन आपका होना चाहिए एमपी एसोसिएट मेडिकल काउंसिल में। डायलिसिस टेक्नीशियन की बात करें तो इसी तरह देख सकते हैं टेन प्लस टू पीसीबी में होना चाहिए, डायलिसिस टेक्नीशियन में डिप्लोमा होना चाहिए, बाकी आपका registration MP associate medical council में होना अनिवार्य है। अगला है प्रोस्थेटिक एंड ऑर्थोटिक टेक्नीशियन की यहाँ पे बात करें तो देख सकते हैं टेन प्लस टू पीसीबी होना चाहिए और यहाँ पे आपके पास डिप्लोमा भी होना चाहिए रिलेटेड फील्ड में और रजिस्ट्रेशन आपका होना अनिवार्य है। फार्मासिस्ट ग्रेड सेकंड की बात करें तो टेन प्लस टू पीसीबी होना चाहिए, डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए फार्मासिस्ट में, रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है यहाँ पे फार्मेसी काउंसिल या फिर एमपी एसोसिएट मेडिकल काउंसिल में। डार्क रूम असिस्टेंट की बात करें तो टेन प्लस टू आपका पीसीबी होना चाहिए, x-ray radiographer technician one year certificate आपके पास होना चाहिए, रजिस्ट्रेशन आपका होना चाहिए एमपी एसोसिएट मेडिकल काउंसिल में। एनेस्थीसिया टेक्नीशियन की बात करें तो टेन प्लस टू पीसीबी होना चाहिए, एनेस्थीसिया टेक्नीशियन में यहाँ पे सर्टिफिकेट होना चाहिए, रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। कार्डियोथोरासिस टेक्नीशियन की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे टेन प्लस टू पीसीबी उस रिलेटेड फील्ड में आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी अनिवार्य है। डेंटल हाइजीनिस्ट की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं टेन प्लस टू पीसीबी होना चाहिए, डेंटल हाइजीनिस्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, उसके बाद रजिस्ट्रेशन होना चाहिए एमपी पैरामेडिकल या फिर डेंटल काउंसिल में।
डेंटल मैकेनिक की बात करें, यहाँ पे टेन प्लस टू आपका पीसी होना चाहिए, डेंटल मैकेनिक सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, और यहाँ पे पैरामेडिकल डेंटल में आपका जो है रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। डेंटल टेक्नीशियन की बात करें तो टेन प्लस टू पीसीबी है। उसके बाद यहाँ पे सर्टिफिकेट, डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए रेलिवेंट सब्जेक्ट में, या रजिस्ट्रेशन यहाँ पे होना अनिवार्य है। आई असिस्टेंट की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं टेन प्लस टू पीसीबी होना चाहिए, eye assistant two year certificate होना चाहिए, बाकी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन अनिवार्य है। स्पीच थेरेपिस्ट की बात कर लेते हैं तो देख सकते हैं टेन प्लस टू पीसीबी है, स्पीच थेरेपिस्ट डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए, रजिस्ट्रेशन भी होना चाहिए आपका। फिजियोथेरेपिस्ट में यहाँ पे देख सकते हैं फिजियोथेरेपिस्ट का सर्टिफिकेट मांगा गया है रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ड्रेसर की बात करें तो टेन प्लस टू है, आपने बायोलॉजी सब्जेक्ट ग्रुप से पास किया हुआ है, नॉलेज ऑफ ड्रेसिंग आपके पास होना चाहिए। ड्रेसर सेकंड की बात करें तो टेन प्लस टू पास है अगर पीसीबी से, और तीन मंथ का आपके पास ड्रेसर ट्रेनिंग है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। TB and chest disease health visitor की बात करें तो डिग्री या डिप्लोमा आपके पास टीबी एंड चेस्ट डिजीज में होना चाहिए। उसके बाद assistant animal medical area officer की अगर हम बात करें तो यहाँ पर टेन प्लस टू पीसीबी होना चाहिए, टू ईयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए एनिमल हस्बेंड्री साइंस में। नर्सिंग सिस्टर की बात करें तो एमएससी नर्सिंग में या फिर बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग आपके पास होना चाहिए और पाँच साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। उसके बाद डिसेक्शन हॉल की बात करें तो टेन प्लस टू पास है पीसीबी से, तो अप्लाई कर सकते हैं। वाइफ की बात करें एएनएम में तो यहाँ पे टेन प्लस टू पास होना चाहिए with biology subject group one year certificate होना चाहिए आपका इसमें। उसके बाद लैबोरेटरी असिस्टेंट की बात करें तो ten plus two biology group होना चाहिए, वन ईयर सर्टिफिकेट होना चाहिए लैबोरेटरी असिस्टेंट में। फार्मासिस्ट ग्रेड वन की बात करें तो टेन प्लस टू पास होना चाहिए पीसीबी से, डिप्लोमा होना चाहिए फार्मासिस्ट में। उसके बाद रजिस्ट्रेशन होना चाहिए एमपी फार्मेसी काउंसिल में, पाँच साल का एक्सपीरियंस भी इसके लिए मांगा गया है। उसके बाद आगे बात कर लेते हैं इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है। तो सिलेक्शन प्रोसेस आपका यहाँ पे रिटन एग्जाम कंडक्ट होगा जो कि दो घंटे का होगा। अब रिटन एग्जाम का डिटेल आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जनरल नॉलेज है, जनरल इंग्लिश है, उसके बाद जनरल हिंदी है, मैथ्स है, उसके बाद यहाँ पे जनरल साइंस है, जनरल एप्टीट्यूड है, तो इससे 25 मार्क्स पूछे जाएंगे। उसके बाद बेस्ड ऑन टेक्निकल ट्रेड का आपका 75 का रहने वाला है मार्क्स का। उसके बाद टोटल जो है 100 मार्क्स के यहाँ पे रहने वाला है। दोस्तों इसके डिटेल जानकारी के लिए आपको Notification का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जैसे क्लिक करेंगे तो आप Notification का लिंक यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें पूरा डिटेल आपको दिया गया है, तो यहाँ से आप जरूर पढ़ लीजिएगा अप्लाई करने से पहले। उसके बाद बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा Apply Now का, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। इस पेज पर आने के बाद जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है समूह पाँच के अंतर्गत staff nurse, lab technician, pharmacist grade two, steward व अन्य पदों की भर्ती हेतु संयुक्त भर्ती परीक्षा 2020। तो यहाँ पे डेट भी देख सकते हैं कि 10 अक्टूबर 2020 से लेकर के 24 अक्टूबर 2020 इसका डेट रखा गया है। यहाँ से पीडीएफ भी Notification का डाउनलोड कर सकते हैं। अप्लाई करना है सिंपली इस Apply Now के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अगला पेज यहाँ पे खुल करके आ जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद आगे यहाँ पे बढ़ जाना है।
आगे जैसे ही बढ़ेंगे तो आपको यहाँ पे सबसे पहले सामान्य पंजीकरण क्रमांक मांगेगा। अगर आप यहाँ पे नए हैं तो आप यहाँ पे जो है क्या करना है, आगे आपको यहाँ पे सबसे पहले प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अगर आपके पास पहले से यहाँ पे प्रोफाइल जनरेट है तो सिंपली आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक प्रोफाइल अपना जनरेट नहीं किया तो सबसे पहले प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद अगला पेज यहाँ पे खुल करके आ जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आपके पास पूर्व में पंजीकृत प्रोफाइल आईडी है, तो आपको यहाँ पे बोलना है कि नहीं है तो नहीं बोलना है। उसके बाद आगे यहाँ पे प्रोसीड होगा। अब अगला पेज आपका इस तरह से आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। जो भी आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद ईमेल आईडी यहाँ पे आपको फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा फिल करना है और ओटीपी यहाँ से ले लेना है। उसके आगे का प्रोसेस आप यहाँ पे हो जाएगा और एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई यहाँ से कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन करके। तो दोस्तों आज के अपडेट में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, नया है चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। कोई डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching this video.